Hello everyone, welcome to tashuacademy banking and law. आप सभी व्यूअर का बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो है बैंकिंग और FINANCIAL AWARENESS का, जिसकी क्लास फिफ्थ है। ऑलरेडी फोर वीडियो अपलोड हो चुकी है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आप प्लेलिस्ट में भी जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। ये वीडियो किसको बेनिफिट करेगा? सबसे ज़्यादा बेनिफिट करेगा RRB law officer scale II को। साथ ही साथ जो आरआरबी असिस्टेंट का मेंस का पेपर होगा यानी Clerk का पेपर होगा, उसके लिए बेनिफिट है। और जो RRB scale 1 का पेपर होगा मेंस का, उनके लिए भी बेनिफिशियल है। बाकी जितने भी आगे बैंक एग्जाम होंगे उन सबके लिए वीडियो काफ़ी बेनिफिट करेगा। वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और जो आज चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज आपकी है सिक्स मार्च यानी छः मार्च है आज आपका, और आपके पास डेज जो बचे हैं six month eighteen days total बचे हैं RRB law officer scale II की प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि इसकी डेट पहले से अनाउंस कर दी गई है। बजट का जो सेशन चल रहा है उसकी प्लेलिस्ट बना दी गई है और जो banking and financial awareness चल रहा है इसकी भी प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो यहाँ पर जाके आप सारे वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। और टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ से अपने आप को ऐड कर लें, क्योंकि जो भी ढेर सारी इन्फॉर्मेशन है सब कुछ टेलीग्राम में ही दी जाती है। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। पहली न्यूज है वो है रिलेटेड प्रोजेक्ट बैंक सखी, यानी बैंक ऑफ महाराष्ट्र के द्वारा एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया है जिसका नाम है बैंक सखी। इनका वर्क क्या होगा? इनका वर्क होगा ऑनलाइन बैंक अकाउंट ओपन करना है, ठीक है, ऑनलाइन बैंक अकाउंट ओपन करना है, इसलिए इसको शुरू किया गया है। और सबसे पहले है कहाँ के, कहाँ शुरू किया गया है? तो सबसे पहले शुरू किया गया है ओडिशा में, ठीक है। इतनी चीज़ें याद रखें। यहाँ पे आप बैंक सखी देख सकते हैं, प्रोजेक्ट किसका है? बैंक ऑफ महाराष्ट्र का है। साथ ही साथ आप लोग ये भी जान लें कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इसका हेडक्वार्टर है पुणे में, ठीक है, पुणे में इनका हेडक्वार्टर है। और इसके सीईओ कौन है? सीईओ है जो है A S Rajiv, A S Rajiv इसके सीईओ हैं, ठीक है, ये भी ध्यान रखें। यहाँ पर दूसरी जो न्यूज़ है वो है बायलेटरल स्वैप अरेंजमेंट का, जिसको बीएसए कहते हैं। और ये किन देशों के बीच में हुआ, तो यहाँ पर आप जापान और इंडिया के बीच में देख सकते हैं कि बायलेटरल स्वैप अरेंजमेंट हुआ है। एक्चुअली 2018 में अगर हम बात करें तो बीएसए पहले भी साइन हो चुका है, किसके बीच में? बैंक ऑफ जापान के बीच में और हमारे यहाँ का आरबीआई जो है, इन दोनों के बीच में बीएसए का एग्रीमेंट हो चुका था, बायलेटरल स्वैप अरेंजमेंट हो चुका था। लेकिन इस बार जो किया गया है इसका क्या रिन्यूएबल किया जा रहा है, नवीनीकरण किया जा रहा है। तो यहाँ पर जापान और इंडिया के बीच में हुआ है, जिसको रिन्यूएबल किया गया है, बिफोर 2018 में हो चुका था। ये स्वयं नहीं, ये स्वैप होगा। यहाँ पे आप लोगों को चीज़ों को सही कर लीजिएगा। इन दोनों देशों के बीच में बीएसए का बेनिफिट क्या होगा? बेनिफिट ये होगा कि जो जापान की करेंसी है जो इंडिया की करेंसी है, तो एक दूसरे की करेंसी से ये लोग क्या कर सकते हैं, ऋण ले सकते हैं, डेट ले सकते हैं, एक दूसरे देशों से ये लोग पैसा उधार ले सकते हैं। यहाँ पे इंडिया की जो करेंसी है वो तो रुपया है, और जापान की करेंसी क्या है आप लोग कमेंट में जरूर करके बताएँगे जापान की करेंसी क्या है। यहाँ पर सपोज करिए अगर इंडिया को जापान से डेट लेना है, उधार पैसे लेने हैं बीएसए के थ्रू यानी बायलेटरल स्वैप अरेंजमेंट के थ्रू लेने हैं, तो इंडिया या तो लेगा जापान की करेंसी में, जो आपको कमेंट में करके बताना है कि जापान की करेंसी क्या है, या तो यूएस डॉलर में लेगा पैसे उधार, और अगर इंडिया को जापान से लेना है पैसे उधार तो कितना लगभग ले सकते हैं, तो ये भी चीज़ें फिक्स्ड कर दी गई कि 75 बिलियन डॉलर तक आप डेट ले सकते हैं जापान की करेंसी से। तो यहाँ पे आपको जापान की करेंसी का कमेंट में आंसर ज़रूर करना है, फटाफट आप लोग कमेंट में कर दीजिए कि जापान की करेंसी क्या है। बाकी जापान की कैपिटल जो है वो आपको पता है, जापान की कैपिटल है टोक्यो, और वहाँ के अगर पीएम की बात करते हैं तो पीएम का नाम है फुमियो किशिदा, ठीक है, फुमियो किशिदा वहाँ के पीएम है। अगली जो इंपॉर्टेंट न्यूज है वो आप देख सकते हैं, न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम जो शुरू किया गया है एजुकेशन मिनिस्ट्री यानी शिक्षा मंत्रालय के द्वारा ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, जिसका नाम आप लोग याद रखें। और इनका टोटल एक्सपेंडिचर कितना है, तो टोटल एक्सपेंडिचर इनका है 37.90 करोड़ इनका टोटल एक्सपेंडिचर रखा गया है इस प्रोग्राम के लिए। ये प्रोग्राम शुरू क्यों किया गया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का जो सिंबल है, लोगो है भारत सरकार का, और ये आज़ादी का जो अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, 75 ईयर सेलिब्रेट कर रहा है इंडिया। यहाँ पे जो प्रोग्राम लिखा हुआ है किसके लिए है, एजुकेशन फॉर ऑल है, बट ये है एडल्ट एजुकेशन, प्रौढ़ लोगों के लिए है, वयस्कों के लिए है, प्रौढ़ शिक्षा के लिए यह लिटरेसी प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कौन कर सकते हैं, तो वे लोग जिनकी एज जो है 15 इयर्स और अबव है, ठीक है, 15 इयर्स और अबव लिखे नहीं है, गैर साक्षर हैं, उनको इस प्रोग्राम के तहत साक्षर किया जाएगा, इसलिए एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा ये प्रोग्राम शुरू किया गया है। 2011 का जो सेंसस है उसके अनुसार यहाँ पर जो डेटा दिया गया है 25.76 करोड़ इतने लोग जो है इलिटरेट हैं, गैर साक्षर हैं। तो ये डेटा जो है इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो मिनिस्ट्री के द्वारा शुरू किया गया प्रोग्राम इसके लिए बेनिफिट करेगा कि इतने लोग गैर साक्षर हैं, तो इन प्रोग्राम में इन लोगों को क्या किया जाएगा, लिटरेट किया जाएगा, साक्षर बनाया जाएगा। अगली जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो ये है कि आरबीआई ने एनबीएफसीज की जो एनपीए अपग्रेडेशन की डेडलाइन थी वो पहले थी मार्च 2022 यानी मार्च 2022, इसको डेडलाइन को बढ़ाकर सितंबर 2022 तक कर दिया गया है। यहाँ पर एनबीएफसीज को जो new meet NPA upgradation norms हैं उनको पूरा कर लेना है, अब सितंबर 2022 तक पूरा कर लेना है, ऐसा आरबीआई ने कहा है और उनकी डेडलाइन को इसीलिए एक्सटेंड किया है क्योंकि शायद इस डेट तक ये अपने नॉर्म को पूरा नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पर जो अगली इंपॉर्टेंट न्यूज है वो है किसान ड्रोन यात्रा और 100 किसान ड्रोन, ये दोनों का उद्घाटन किया गया है हमारे माननीय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। इनका वर्क क्या होगा किसान ड्रोन यात्रा का? बेसिकली इनका वर्क ये होगा, हमारे यहाँ जो फार्मिंग होती है, खेती होती है, उनमें जो पेस्टिसाइड का छिड़काव होता है यानी जो कीटनाशक दवाओं का छिड़काव होता है, उनको करने के लिए किसान ड्रोन यात्रा का उद्घाटन किया गया है। और प्लस अगर हम 100 किसान ड्रोन की बात करते हैं तो ये 100 विलेज में हंड्रेड विलेज में हंड्रेड किसान ड्रोन शुरू किए जाएंगे, जिससे क्या होगा कि जो हमारी फार्मिंग होती है उसमें जो कीट कीट और कीड़े मकोड़े जो लग जाते हैं, फसल को ख़राब कर दे देते हैं, तो उन चीज़ों से इनकी सुरक्षा हो सकेगी, फार्मिंग की सुरक्षा हो सकेगी। और यहाँ आप पिक में भी देख सकते हैं कि Narendra Modi flag off hundred Kisan drones to spray pesticide in farms across India. तो पूरे भारत में जो पेस्टिसाइड स्प्रे की बात की जा रही है वो किसान ड्रोन यात्रा और हंड्रेड किसान ड्रोन के द्वारा ही किया जा रहा है। अगली जो इंपॉर्टेंट न्यूज है वो आप संजीव सन्याल जी को देख सकते हैं। आप पिक में आप देख सकते हैं संजीव सन्याल जी को। इनको क्या बनाया गया है, become a full time member of the economic advisory council to the prime minister. यानी प्रधानमंत्री का जो आर्थिक सलाहकार परिषद है, इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है, उसका फुल टाइम मेंबर इनको बनाया गया है संजीव सन्याल जी को। यहाँ पर संजीव सन्याल जी की बात अगर करते हैं तो ये जो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री है उसके प्रधान आर्थिक सलाहकार भी हैं। और अगर हम इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल की बात करते हैं तो इसके जो प्रेसिडेंट है, अध्यक्ष हैं, वो हैं विवेक देवराय। ठीक है, ये भी चीज़ें ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जो अगली इंपॉर्टेंट न्यूज है वो है पीएम किसान सम्मान निधि योजना, यानी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, जिसको पीएम किसान योजना भी कहते हैं। इनकी थर्ड एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया गया है। यहाँ पर जो ये योजना है पीएम किसान योजना यानी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, इसको शुरू कब किया गया था? 24 फरवरी 2019 को ये शुरू किया गया था। कहाँ से शुरू किया गया था ये कमेंट में करके आप बताइए किस प्लेस से इस योजना की शुरुआत पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया था। इस योजना से रिलेटेड एक वीडियो हमने अपने चैनल पे अपलोड कर रखा है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। वहां से आप जाकर इस पूरे योजना के बारे में जो एमसीक्यू जितने भी बन सकते हैं वो मैंने कराए हैं, तो उन वीडियो को चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से रिलेटेड जो है थोड़ी बहुत चीज़ें आप यहाँ भी देख लीजिए। टोटल इसमें किनको बेनिफिट दिया जा रहा है, तो पहले क्या था, पहले ये था कि जो दो हेक्टेयर भूमि जिनके पास है, ठीक है, दो हेक्टेयर जिनके पास लैंड है उनको पहले इस योजना में शामिल किया गया था। फिर बाद में एक जून 2019 से क्या किया गया था, जितने भी लैंड होल्डर्स हैं योजना के अंतर्गत लाया गया है। इस योजना में बेनिफिट क्या मिलेगा, हमारे जो फार्मर्स हैं, हमारे जो किसान हैं, उनको मिलेगा पूरे एक साल में सिक्स थाउजेंड रुपीज़ दिए जा रहे हैं, छः हज़ार रुपये पूरे एक साल में दिए जाएंगे। और इनमें जो इंस्टॉलमेंट है वो थ्री इंस्टॉलमेंट में दिया जाएगा, जो हर चार महीने पे एक इंस्टॉलमेंट पे करेगा टू थाउजेंड रुपीज़ का। ठीक है, टोटल है तीन इंस्टॉलमेंट और फोर महीने पे एक इंस्टॉलमेंट पे किया जाएगा, नहीं दो हज़ार रुपये का एक इंस्टॉलमेंट पे किया जाएगा। टोटल मिलेंगे एक साल में सिक्स थाउजेंड रुपीज़। पर जो अगली न्यूज है ब्रिक वर्क्स की है। इन्होंने जो जीडीपी है इंडिया का उसमें ग्रोथ रेट को इन्होंने घटा दिया है। तो पहले इन्होंने अनुमान लगाया था 8.5 से लेकर 9 परसेंट तक जीडीपी ग्रोथ होगा। अब इन्होंने कहा है कि जो अब जीडीपी ग्रो होगा भारत का फाइनेंशियल ईयर 2022 में वो होगा 8.3 के हिसाब से होगा। तो इनके अनुसार अब जीडीपी में जो विकास दर होगी भारत की वो होगी 8.3 ब्रिक्स वर्क्स के द्वारा।
अगली जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यहाँ पर इंडियन बैंक एसोसिएशन के द्वारा 17 नंबर का बैंकिंग टेक्नोलॉजी पुरस्कार को अनाउंस किया गया है, जिसमें सबसे ज़्यादा पुरस्कार जीते हैं साउथ इंडियन बैंक ने। साउथ इंडियन बैंक ने टोटल सिक्स पुरस्कार जीते हैं। तो यहाँ पर सर्वाधिक नंबर में जो पुरस्कार जीते हैं वो हैं साउथ इंडियन बैंक। बाकी और भी अलग अलग रीजन में बैंकों को पुरस्कार दिया गया है। जैसे यहाँ पर देखिए best technology bank of the year का पुरस्कार किसको दिया गया है, तो इसके अंतर्गत दिया गया है बिग बैंक में देखें तो बैंक ऑफ बड़ौदा को, स्मॉल बैंक में देखें तो साउथ इंडियन बैंक को, फॉरेन बैंक के रूप में देखें सिटी बैंक को, और अगर आरआरबी में देखें बड़ौदा राजस्थान क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक को यहाँ पर आरआरबी के रूप में best technology bank of the year का पुरस्कार दिया गया है। यहाँ पर और कई भी एरिया में पुरस्कार दिए गए हैं, जैसे best digital financial inclusion initiative में किसको दिया गया है, तो बिग बैंक के रूप में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को दिया गया है। स्मॉल बैंक के रूप में जम्मू एंड कश्मीर बैंक को दिया गया है। आरआरबी की अगर बात करें तो Baroda Rajasthan regional rural bank यानी बड़ौदा राजस्थान क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक को इंक्लूसिव इंक्लूजन इनिशिएटिव के रूप में पुरस्कार दिए गए हैं। दूसरा यहाँ पे बेस्ट पेमेंट इनिशिएटिव के रूप में किसको दिया गया है, तो यहाँ पे पब्लिक बैंक की अगर बात करते हैं तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को, अगर प्राइवेट बैंक की बात करते हैं तो आईसीआईसीआई को बेस्ट पेमेंट इनिशिएटिव के रूप में इन दोनों बैंकों को पुरस्कार दिए गए हैं। यहाँ पर एक एरिया और है जिसमें पुरस्कार दिए गए हैं बेस्ट फिनटेक अडॉप्शन के रूप में, तो बिग बैंक के रूप में आईसीआईसीआई बैंक को दिया गया है, मीडियम बैंक के रूप में फेडरल बैंक को दिया गया है, स्मॉल बैंक के रूप में साउथ इंडियन बैंक को दिया गया है, और आरआरबी की बात करें तो बड़ौदा राजस्थान रीजनल रूरल बैंक को बेस्ट फिनटेक अडॉप्शन के रूप में इतने बैंकों को पुरस्कार दिया गया है। वहीं पे बेस्ट यूज ऑफ एआई और एमएल एंड डेटा के रूप में किसको दिया गया है, तो बिग बैंक के रूप में है आईसीआईसीआई, स्मॉल बैंक के रूप में साउथ इंडियन बैंक और आरआरबी के रूप में है तेलंगाना ग्रामीण बैंक को best use of AI, AI का यूज और एमएल का यूज और अच्छे डेटा का यूज इन बैंकों ने किया है, तो इन बैंकों को ये पुरस्कार दिए गए हैं। कुछ और एरियाज हैं जिनमें ये पुरस्कार दिए गए, जैसे best IT risk and cyber security initiative में बिग बैंक के रूप में यूबीआई यानी Union Bank of India, medium bank में एस बैंक को, स्मॉल बैंक में साउथ इंडियन बैंक को, जो टोटल इसमें सबसे ज़्यादा पुरस्कार सिक्स पुरस्कार जीते हैं। आरआरबीज में बात करें तो बड़ौदा राजस्थान रीजनल रूरल बैंक को, कोऑपरेटिव कोऑपरेटिव बैंक की बात करें तो सरस्वत बैंक को दिया गया है, और फॉरेन बैंक की बात करें तो the Hong Kong and Shanghai bank को best IT risk and cyber security initiative के रूप में इन बैंकों को पुरस्कार दिए गए हैं। क्लाउड एडॉप्शन के मामले में किन बैंकों को पुरस्कार दिया गया है, यहाँ पर अगर बिग बैंक के रूप में देखें तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया को दिया गया है, मीडियम बैंक के रूप में देखें एस बैंक को दिया गया है, स्मॉल बैंक के रूप में करूर वैश्य बैंक को दिया गया है, आरआरबीज में Baroda Rajasthan regional rural bank को दिया गया है, फॉरेन बैंक में सिटी बैंक को, स्मॉल एंड पेमेंट बैंक के रूप में उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक को क्लाउड एडॉप्शन के रूप में ये पुरस्कार दिए गए हैं।
तो आज की क्लास में बस इतने ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी बेनिफिशियल हैं। इस एग्जाम की प्रिपरेशन आप अच्छे से करिए। बाकी कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट में करके इस एग्जाम के रिलेटेड कुछ भी आप पूछ सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all. Thank you for watching. Video को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अगर आज आप चैनल पे नए हैं तो Tashu academy banking and law को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you for watching.